Hello everyone, welcome to learn with Shaifali. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और बहुत अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो आज हम बायोलॉजी स्टार्ट करने वाले हैं Class 9 Science की chapter number 5, the fundamental unit of life. ये बायोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम सेल के बारे में डिटेल में पढ़ने वाले हैं कि सेल आखिर क्या होता है और उसकी डिस्कवरी आखिर किसने की है, ठीक है। तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले आपको चैप्टर का मतलब पता होना चाहिए कि the fundamental unit of life, इसका क्या मतलब होता है, ठीक है। द फंडामेंटल, फंडामेंटल का क्या मतलब होता है? अगर आप क्रोम पे जाओगे और डालोगे कि फंडामेंटल मीनिंग इन इंग्लिश, तो इसका क्या मतलब निकल के आएगा कि बेसिक एंड इंपॉर्टेंट। कोई भी चीज बेसिक और इंपॉर्टेंट, और इसके आगे लिखा आएगा क्रोम पे कि from which everything else develop. कोई भी चीज अगर डेवलप करती है, जो भी चीज बेसिक होगी किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में, तो उसको हम कहेंगे fundamental of life. अगर मैं लाइफ की बात करती हूँ, जैसे हम हैं ह्यूमन बींग्स, तो हमारे अंदर सबसे बेसिक चीज जिससे हम लोग बने हुए हैं वो क्या है? वो सेल है। तो सेल को हम क्या कहते हैं? The fundamental unit of life, ठीक है। तो आपको फंडामेंटल का मतलब पता चल गया, चैप्टर का नाम का मतलब पता चल गया। तो अगर डेफिनेशन भी पूछी जाती है कि सेल क्या होता है, तो सिंपली आप ये लिख सकते हो the fundamental unit of life is called cell, ठीक है। आप ऐसे भी करके लिख सकते हो, ठीक है। अब मैंने बताया कि ह्यूमन बींग्स, अगर मैं अपनी बात करती हूँ, हम जितने भी ह्यूमन बींग्स हैं तो उनमें क्या होता है, डिफरेंट तरह के various types of cell present होती हैं, ठीक है। डिफरेंट तरह के सेल्स प्रेजेंट होते हैं। तो हम लोग किससे बने हैं? सेल से बने हुए हैं, ठीक है। अगर मैं एक और एग्जाम्पल लूँ, जैसे वॉल का एग्जाम्पल लेती हूँ। अब घर बनाने के लिए वॉल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। क्या इंपॉर्टेंट होती है? वॉल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। तो वॉल किससे बनती है? ब्रिक से बनती है। तो अगर मैं बोलूं कि आपको मैं ब्रिक नहीं देती और आप वॉल बना दो, तो आप बना पाओगे क्या? तो वॉल जो है वो उसका बेसिक चीज क्या हो गई, बेसिक और इंपॉर्टेंट चीज क्या हो गई, वो ब्रिक हो गई, ईंट हो गई, ठीक है, जिसकी आपको नीड है। तो ब्रिक क्या हो गई? फंडामेंटल यूनिट हो गई, बेसिक और इंपॉर्टेंट हो गई वॉल बनाने के लिए। तो उसी तरह हम ह्यूमन बींग्स के अंदर सेल है, अगर हमारे अंदर सेल ही नहीं होंगे तो मतलब हम होंगे ही नहीं, ठीक है। जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, बर्ड्स बोल लो, प्लांट्स बोल लो, एनिमल्स बोल लो, सभी चीजों के अंदर क्या है, डिफरेंट तरह के सेल्स प्रेजेंट है, ठीक है। अब देखो, मैं बर्ड की अगर बात करूं तो मैं बोलूं बर्ड के अंदर भी सेल प्रेजेंट है और मेरे अंदर भी सेल प्रेजेंट है, एक ह्यूमन बीइंग के अंदर भी सेल प्रेजेंट है, लेकिन बर्ड के अंदर जो सेल है वो डिफरेंट है और हम ह्यूमन बींग्स के अंदर जो सेल्स हैं वो डिफरेंट है, ठीक है।
तो चिड़िया और मैं ह्यूमन बींग्स एक दूसरे की शक्ल मिलती तो नहीं है ना? तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हो हमारे अंदर जो है वो डिफरेंट सेल प्रेजेंट होते हैं। एक ह्यूमन बीइंग के अंदर डिफरेंट है और बर्ड्स के अंदर डिफरेंट है। ठीक है, देखो जो बेसिक चीज हो गई हमारी बॉडी में क्या होती है, सेल होती है। ठीक है, उसके बाद बहुत सारे मल्टीपल सेल्स मिलके क्या बनाते हैं, टिश्यू। क्या बनाते हैं, टिश्यू बनाते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद क्या बनता है हमारा, ऑर्गन बनता है। फिर उसके बाद आपका बनता है ऑर्गन सिस्टम। ठीक है, क्या बनता है, ऑर्गन सिस्टम बनता है। फिर उसके बाद बन जाता है एक ऑर्गेनिज्म। ठीक है, आपको ये चीज भी ध्यान रखनी है कि बहुत सारे सेल्स बन के क्या बनाते हैं, टिश्यू बनाते हैं। फिर उसके बाद बनता है ऑर्गन, फिर ऑर्गन सिस्टम और फिर ऑर्गेनिज्म। ठीक है, इतना क्लियर है। सेल्स के कुछ नाम हैं, सेल के क्या कुछ नेम्स हैं, वो मैं नेम्स एक करके यहाँ पे लिखते हैं हम। सबसे पहले तो आपका यही हो जाता है कि fundamental unit of life. First क्या होता है, fundamental unit of life. ठीक है, पहला तो यही हो जाता है, चैप्टर का नेम है आपका। सेकंड, सेकंड चीज हो जाती है बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ लाइफ भी उसको बोलते हैं, तो मैं लिख देती हूँ बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ लाइफ। ठीक है, आप इसको एज अ डेफिनेशन भी बना के लिख सकते हो कि building blocks of the life is called cell. ठीक है, तो आपको ये एमसीक्यूज में भी पूछा जा सकता है, तो आपको इसके नाम याद रखने हैं। थर्ड, थर्ड वो होता है आपका structural and functional, functional unit of life. ठीक है, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो, structure and the functional unit of life is called cell. तो आपको ये तीनों नाम बहुत अच्छे से याद रखने हैं, एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है। ठीक है, अब मैं यहाँ पे सेल से रिलेटेड तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख देती हूँ, अगर पूछा जाता है तीन मार्क्स में। ठीक है, तो आप एज अ डेफिनेशन इसको भी बना के लिख सकते हो और उसमें आप ये सब चीजें भी इसके अंदर ऐड कर सकते हो। तो मैं कुछ तीन पॉइंट्स लिख देती हूँ, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं तो ये आप तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख सकते हो एज अ डेफिनेशन। ठीक है, पहला है आपका all living organism in this universe are made up of cells. हम किससे बने, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो किससे बने हुए हैं, सेल से बने हुए हैं। प्लांट्स की बात करो या फिर किसी भी एनिमल की बात करो, और एनिमल के अंदर हम लोग ह्यूमन बींग्स भी आते हैं। ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है, इतना क्लियर हो गया। सेकंड है they either exist as a single cell और as a combination of multiple cells. तो हम ह्यूमन बींग्स किससे बने हैं, मल्टीपल सेल से बने हैं। और सिंगल सेल का अगर मैं एग्जांपल दूं तो एग बोल सकते हो, एग में एक सिंगल सेल होता है। ठीक है, तो एज अ सिंगल सेल्स भी वो एग्जिस्ट करते हैं, as a combination of multiple cells भी एग्जिस्ट करते हैं। ठीक है, थर्ड पॉइंट दे रखा है cells are so tiny that they can not be seen through the naked eyes. Cells जो होते हैं बहुत ज्यादा टाइनी होते हैं, हम नेकेड आइज से नहीं देख सकते हैं। ठीक है, बट लिविंग ऑर्गेनिज्म, देखो लिविंग के ऑर्गेनिजम्स के अंदर ना दो तरह के सेल्स होते हैं। एक होता है मैक्रो ठीक है, मैक्रो और माइक्रो। ठीक है, मैक्रो हो गए जो कि लार्ज होते हैं, ठीक है, जिसको हम नेकेड आइज से देख सकते हैं, लेकिन मैक्रो, मैक्रो होते हैं बहुत ही ज्यादा स्मॉल, ठीक है, जिसको हम नेकेड आइज से नहीं देख सकते हैं, नेकेड आइज से नहीं देख सकते हैं हम। ठीक है, तो ये दो तरह के आपको याद रखने हैं, इनको हम डिटेल में, बहुत ही डिटेल में आगे चल के चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। अभी सिर्फ आपको ये इतना समझना है। ठीक है, अब हम बात करेंगे डिस्कवरी की। डिस्कवरी किसने की थी सेल की, ये आपको इसमें पता होना चाहिए। तो मैं डिस्कवरी से रिलेटेड ना यहाँ पे पॉइंट्स लिख देती हूँ जो कि आपको अच्छे से याद रखने हैं। तो मैं यहाँ पे पूरा डिस्कवरी से रिलेटेड सारा कुछ लिख देती हूँ। Discovery of cell, तो फर्स्ट पॉइंट है इसमें, पहला किसने डिस्कवर किया था सेल को, वो है रॉबर्ट हॉक ने इन 1665 में। ठीक है, ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है कि डिस्कवर फर्स्ट टाइम किसने डिस्कवर किया था। ठीक है, observed a thin slice of cork, वो क्या कर रहे थे, उन्होंने किस तरह से सेल को डिस्कवर किया था, उन्होंने उनको वो ना एक एग्जामिन कर रहे थे या फिर आप बोल सकते हो ऑब्जर्व कर रहे थे किसको, थिन स्लाइस ऑफ कॉक को। क्रॉक क्या होता है, क्रॉक होता है जो कि ओक का ट्री होता है, तो उसकी बार्क से मतलब उसका, उसका जो लेयर है उसे निकाल दो, तो उसको वो जो क्रॉक का एक पीस से वो ऑब्जर्व कर रहे थे। तो उन्होंने क्या किया, उस कॉक के जो सेल्स थे उनको कैसे रिजेंबल हो रहे थे, एक हनी कॉम, जैसे हनी बीन का छत्ता होता है ना, उसमें लिटिल लिटिल कंपार्टमेंट्स होते हैं, तो उस तरीके से वो उनको रिजेंबल कर रहे थे। तो उन्होंने अपना सेल्फ डिजाइन माइक्रोस्कोप से क्या किया था, उसको देखा था। तो उसी वजह से इस, इसके through thin slice of cork की वजह से सेल को उन्होंने, लिटिल कंपार्टमेंट को उन्होंने क्या बोल दिया, सेल नाम दे दिया। ठीक है, सेल कहाँ से आया है, एक लैटिन वर्ड है फॉर द सेल्ला से। इसका क्या मतलब होता है, एक लिटिल रूम इसका मतलब होता है। ठीक है, सेल को एज अ लिटिल रूम बोला गया कि कॉक के अंदर क्या थे, छोटे छोटे कंपार्टमेंट्स थे जिन्होंने उनका नाम दे दिया सेल। ठीक है, इतना क्लियर है। कुछ और डिस्कवरीज हुई थी सेल से रिलेटेड, वो भी हम अभी बात करेंगे। लेकिन उन्होंने जिस पार्ट का, जिस पार्ट को देखा था ट्री के, जिस पार्ट को उन्होंने देखा था तो वो ओक ट्री था, लेकिन उन्होंने सेल के डेड पार्ट को देखा था। सेल उसमें क्या थे, डेड थे। ठीक है, सेल क्या थे, डेड थे। तो अब हम कुछ डिस्कवरीज की और बात कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ और डिस्कवरी हुई है। पहले तो यही हुई थी सेल की डिस्कवर, ठीक है, जो कि रॉबर्ट हुक ने किया था 1665 में। ठीक है, फिर है इसकी नाम की जो प्रोनाउंसिएशन है, होप मैं गलत कर सकती हूँ, ठीक है, लेकिन क्योंकि अजीब अजीब से नाम है, that is Leeuwenhoek, that is 1674 में उन्होंने क्या डिस्कवर किया था, उन्होंने लिविंग सेल को डिस्कवर किया था। अब तक हमने क्या, उन्होंने क्या डिस्कवर किया था 1665 में कि डेड सेल, डेड पार्ट था उसके अंदर, डेड सेल्स थे। ठीक है, इन्होंने पाउंड वाटर में क्या लिविंग सेल्स को डिस्कवर किया था कि सेल्स जो होते हैं वो लिविंग होते हैं। फिर रॉबर्ट ब्राउन, आप नाम देख सकते हो, सरनेम अलग है दोनों के। ठीक है, तो उन्होंने क्या डिस्कवर किया था, उन्होंने डिस्कवर किया था न्यूक्लियस, कि सेल्स के अंदर बीच में क्या प्रेजेंट होते हैं, न्यूक्लियस होते हैं इन 1831 में। मतलब ये अगर आपका एक सेल है तो इसके बीच में एक ही डॉट सा होगा, तो इसको बोला जाएगा न्यूक्लियस। ठीक है, न्यूक्लियस, जैसे हमने एटम वाले चैप्टर में पढ़ा था, ठीक है। तो उसमें भी तो यही था कि एक एटम है, उसके बीच में क्या होता है, न्यूक्लियस होता है। सेम इस यही चीज़ है इसमें। नेक्स्ट, पुरकिंज, इन्होंने 1939 में एक लिक्विड जो कि इस सेल के अंदर, ये ये न्यूक्लियस है और इसके साइड साइड में जो प्रेजेंट होगा एक लिक्विड प्रेजेंट होगा, तो उन्होंने ये चीज़ डिस्कवर किया था, ठीक है। नेक्स्ट, दो जनों ने मिलके दैट इज 1838 में और 1839 में, ठीक है, दैट इज सॉजडेन एंड सोइन, जो भी नाम है इनके, तो इन्होंने सेल थ्योरी प्रेजेंट की थी कि सेल की थ्योरी क्या है, ठीक है। नेक्स्ट, विंचाउ, इन्होंने 1855 में क्या किया था, उन्होंने ये चीज़ सजेस्ट की थी कि सेल्स जो होते हैं, जो ऑलरेडी एग्जिस्ट सेल है, अगर कोई सिंगल सेल सेल है तो उसी से ही वो अपने आप ही मल्टीपल सेल्स को क्या करेगा, बनाएगा। किसी की हेल्प की उसे ज़रूरत नहीं है, वो खुद ही एग्जिस्ट, जो भी एग्जिस्ट हो रहा होगा सेल, उसी से ही डिफरेंट डिफरेंट सेल्स को वो बना लेगा। तो ये चीज़ उन्होंने सजेस्ट किया था, ये चीज़ उन्होंने बताया था, ठीक है। तो ये सेल से रिलेटेड डिस्कवरीज थी जो आपको पता होनी चाहिए। आई होप आपको इतना चीज़ क्लियर हो गया होगा। अब हम हमारी सेल से रिलेटेड एक एक्टिविटी बच रही है, दैट इज एक्टिविटी 5.1, वो हम बुक में से पढ़ेंगे। तो इसके बाद हम चलते हैं बुक पर। आई होप आपको ये इतना क्लियर हो गया। डिस्कवरीज, सेल्स क्या होते हैं, उनके तीन नाम, और ये वाला जो सेल की डिस्कवरी स्टार्ट हुई थी, कैसे कैसे स्टार्ट हुई थी, और उनका नाम आपको याद रखना है कि सेल जो है लिटिल वर्ड से आता है, दैट इज सेलुलर, जिसका मीन होता है, मीनिंग होता है लिटिल रूम, ठीक है। इतना क्लियर है। चलिए, आई होप आपको सेल का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। एक्टिविटी 5.1 पढ़ते हैं।
अब हम चैप्टर पे आ चुके हैं the fundamental of unit of life. हमें एक्टिविटी का पढ़नी है जो सेल से रिलेटेड हमें गिवन है कि कैसा सेल दिखता है। तो एक्टिविटी 5.1 है जिसका ऊपर हेडिंग भी आपको गिवन है 5.1 की what are organism made up of. तो इसमें एक्टिविटी के थ्रू वो समझाना चाहते हैं कि सेल से बनी होती है हर एक लिविंग ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। तो इस एक्टिविटी को मैं पूरा डिटेल में नहीं पढ़ रही हूँ, मैं सिर्फ शॉर्ट शॉर्ट बता देती हूँ जो आपको पता होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, ओनियन अनियन लेंगे हम, प्याज लेंगे हम, उसके हम छिलके को उतारेंगे तो उसके अंदर वाइट वाला स्किन निकलेगा, ठीक है। तो इनर लेयर वाली जो स्किन है अनियन की वो हमें लेनी है। फिर उसको अंदर कहाँ कहाँ हमें रखना है, वॉच ग्लास में रखा है जिसके अंदर क्या मौजूद होगा, पानी मौजूद होगा, ठीक है, कंटेनिंग वाटर। फिर उसको हम क्या करेंगे, ग्लास स्लाइड जो है उस पर हम पानी डालेंगे, उस पर उस पर्ल को रखेंगे, वो वाला जो छिलका है अनियन का वो हम उस पर रखेंगे। फिर उसको हम किस पे लिखे रखे देंगे, स्लाइड पर रख देंगे। स्लाइड को जब हम रख देंगे तो वो बिल्कुल फ्लैट हो जाना चाहिए छिलका, पर्ल मतलब, ठीक है, वो फ्लैट हो जाना चाहिए। और फिर हम क्या करेंगे, उसके ऊपर सैफरन का सॉल्यूशन डाल देंगे। सैफरन को सॉल्यूशन डालने के बाद उसको फिर कवर स्लिप से कवर कर देंगे। कवर स्लिप जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा पतली होती है, तो उसको बहुत ही केयरफुली हैंडल करना होता है, ठीक है। इतना क्लियर है। तो हमने इस एक्टिविटी में ये चीज़ की है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, कवर कर दिया हमने, माइक्रोस्कोप पे उसको रख दिया है हमने उस स्लाइड को, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, इस कंपाउंड माइक्रोस्कोप से हम उसको देखेंगे, ठीक है। सेल्स आपको नज़र आएंगे, जब आप उसको देखोगे तो सेल जो है वो इस तरह से नज़र आएंगे, ठीक है, cell of the onion peel.
तो ये क्या दे रखा है आपको, ये एक ब्लॉक दे रखे हैं, ये वाले जो लाइंस आपको दिख रही हैं जिसके बीच में आपको ब्लैक डॉट दिख रहा है, न्यूक्लियस होता है ये, जो कि मैंने आपको अभी बताया था कि ब्लैक डॉट जो होगा न्यूक्लियस होगा, जैसे एटम में था, ठीक है, वैसे ही सेल में है। और उसके साइड में क्या प्रेजेंट है, वो प्रोटोप्लाज्मा, जो मैंने आपको बताया था कि साइड में जो है लिक्विड फॉर्म में प्रेजेंट होता है, दैट इज़ प्रोटोप्लाज्मा, ठीक है, इतना क्लियर है। तो यही चीज़ इसमें आपको एक्टिविटी में बताई गई है, ठीक है। तो हमने, मैं एक शॉर्ट में बता देती हूँ कि क्या किया है हमने। हमने अनियन का अंदर वाला छिलका लिया है, पर्ल लिया है, फिर उसको हम क्या कर रहे हैं, वॉच ग्लास में रख रहे हैं जिसके अंदर पानी होगा, फिर उसको हम ग्लास स्लाइड पर रखेंगे, उसके ऊपर सैफरन का सॉल्यूशन डालेंगे, फिर उसको कवर स्लिप से कवर कर देंगे, फिर उसको माइक्रोस्कोप पे रख के, कंपाउंड माइक्रोस्कोप पे रख के आप उसको देखोगे तो इस तरह का आपको नज़र आएंगे सेल्स ओनियन पील के, ठीक है, इतना क्लियर है। तो आगे भी हमें यही उसके स्ट्रक्चर की बात की गई है। तो स्ट्रक्चर तो मैंने अभी आपको बताया ही है कि ये सेल होता है, बीच में न्यूक्लियस होता है, उसके साइड में लिक्विड फॉर्म में प्रेजेंट होता है प्रोटोप्लाज्म, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर होता है। अभी आपको सिर्फ इतना ही याद कर रहा है। नॉर्मली आपके टू क्वेश्चन रेडी हो गए स्लाइड में कि सेल क्या होता है और डिस्कवरी किसने की थी सेल की, और ये एक्टिविटी भी हमने पढ़ ली है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम स्ट्रक्चर वगैरह की बात करेंगे। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर कोई भी पर्टिकुलर टॉपिक आपको चाहिए हो तो आप मुझे बता सकते हो, मैं उस पर पहले वीडियो ले आऊँगी, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching and please support me. Support की बहुत ज़रूरत है, व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, इतनी अच्छी वीडियो बना रही हूँ, डिटेल वीडियो बना रही हूँ, please support me. Thank you so much for watching, bye bye.